किसी भी Supermarket में काम के लिए अगर आप लोग जाते हो तो आप लोगों को वहाँ पे जाने के बाद क्या-क्या काम करना पड़ेगा, ड्यूटी किस टाइम से किस टाइम होगा, सैलरी कितना मिलेगा आप लोगों को, इसके लिए वीज़ा आप लोगों को कहाँ से मिलेगा, तो आज का वीडियो में आप लोगों को फुल डिटेल्स में बताएंगे। Hi everyone, welcome to back another video. दोस्तों, आप लोगों का बहुत सवाल रहता है कि सऊदी अरब हो, दुबई, कतर, बहरीन, किसी भी Supermarket में अगर हम काम के लिए जाएंगे तो वहाँ पे जाने के बाद क्या-क्या काम करना पड़ता है, तो आज का वीडियो में सब कुछ आप लोगों को बताएंगे। वीडियो शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए। किसी भी गल्फ मुल्क में अगर आप लोग Supermarket का काम के लिए जाते हो, वहाँ पे आप लोगों को लेबर टाइप का ही काम मिलेगा। गोडाउन से सारे सामान लाके सजाना, आप लोगों को चेक करते रहना कौन सा प्रोडक्ट एक्सपायर हो गया है उसको वहाँ से निकाल देना। और जो लोग सामान खरीदता है, सामान खरीदने के बाद कैशियर के पास जाके जब पेमेंट करता है, पेमेंट हो जाने के बाद जिस सामान को खरीदा है आपको ट्रॉली में उठा के वो सामान ले जाके उनका गाड़ी तक छोड़ देना, ये सारे काम होता है जो लोग लेबर टाइप का काम के लिए आता है। सऊदी अरब में कोई भी अजनबी बंदा कैशियर हो या मैनेजर हो, इस पोस्ट में नहीं आ सकता है। अगर आप लोग इस पोस्ट में आते हो एक महीना, दो महीना, चार महीना, उसके बाद आप लोगों को उस पोस्ट से निकाल देगा, क्योंकि कोई अजनबी बंदा कैशियर और मैनेजर और सुपरवाइजर, ये सारे जो काम है, ये सारे काम सिर्फ सऊदी ही करेगा, अजनबी बंदा नहीं करेगा। Supermarket में जो काम होता है, ज़्यादातर ड्यूटी जो है दस घंटा होता है और ओवर टाइम में किसी किसी कंपनी में होता है। ओवर टाइम जो होता है वो आप अलग मान के चलिए, जो आपका बेसिक सैलरी है वो ही सैलरी मान के आप लोग आइएगा। अगर आप लोग ये सोचिएगा कि मेरा पास सैलरी है पंद्रह सौ रियाल, सोलह सौ रियाल और ओवर टाइम होगा उसमें चार पाँच सौ रियाल कमाई होगा, उस हिसाब से आने पे आप लोगों का नुकसान हो सकता है, क्योंकि हर कंपनी में अलग-अलग सिस्टम है। सारे कंपनी में ओवर टाइम नहीं होता है। बेसिक जो सैलरी है वही सैलरी आप मान के आइए। वहाँ पे जो एजेंट एक बताता है, यहाँ पे आने के बाद दूसरा हो जाता है। जो भी लेबर टाइप का काम में आता है, बारह सौ से लेके पंद्रह सौ रियाल तक सैलरी मिलता है। कंपनी के तरफ से आपको रूम मिलेगा, खाना जो है आपका खुद का होगा। मैंने जितना बंदा का इंटरव्यू लिया, जो लोग Supermarket में काम करता है, सबके सब बंदा मुंबई से ही वीज़ा लिया है। अगर आप लोग Supermarket का काम के लिए आना चाहते हो सऊदी, दुबई, कतर, बहरीन, किसी भी गल्फ मुल्क में, तो आप लोग मुंबई में देखिएगा हजारों एजेंट होगा, उस एजेंट से आप लोग वीज़ा ले सकते हो। इस काम के लिए आते हो तो आप लोगों को एक लाख से एक लाख बीस हज़ार इतना खर्चा होगा, इससे ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। तो आप लोग जिस एजेंट से भी काम कराते हो उस एजेंट का थोड़ा सा जांच पड़ताल कीजिए कि वो एजेंट कैसा है। उसके बाद उस एजेंट से काम कराइए। जिस एजेंट से काम कराइएगा उस एजेंट से पूछ लीजिए कि ये जो वीज़ा है सप्लायर कंपनी का वीज़ा है या डायरेक्ट किसी कंपनी का वीज़ा है। अगर आप लोग सप्लायर कंपनी में आते हो, सप्लायर कंपनी में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है क्योंकि सऊदी अरब में किसी भी सप्लायर कंपनी में आते हो तो हो सकता है तीन महीना आपको सैलरी नहीं मिलेगा, क्योंकि सऊदी अरब में तीन महीना एक ट्रायल पीरियड होता है। उस ट्रायल पीरियड के अंदर ज़्यादातर बंदा को सैलरी नहीं मिलता है, प्रॉब्लम होता है। और सप्लायर कंपनी में आने पे आप लोगों को थोड़ा सा सैलरी कम मिलेगा। अगर किसी डायरेक्ट कंपनी में आते हो तो आप लोगों को सैलरी अच्छा मिलेगा और आप लोगों का काम भी अच्छा होगा। हो सकता है आप लोगों को ओवर टाइम भी अच्छा मिले। अगर आप लोग किसी भी Supermarket में आके काम करते हो तो आप लोगों को सप्ताह में एक दिन छुट्टी मिलेगा और दो साल चार साल रह के जब आप जाओगे तो आप लोगों को एंड ऑफ सर्विस के हिसाब से एक अमाउंट मिलेगा। तो Supermarket में काम करने से या किसी भी कंपनी में काम करने से आप लोगों को एंड ऑफ सर्विस मिलेगा। अगर आप लोग आना चाहते हो किसी भी गल्फ मुल्क में, अच्छा एजेंट से कांटेक्ट करके उनसे वीज़ा लेके आप लोग आके किसी भी Supermarket में काम कर सकते हो, अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। आप लोगों का जो डाउट था कि Supermarket में क्या क्या काम करना पड़ता है, सैलरी कितना मिलता है, ड्यूटी कितना घंटा होता है और वीज़ा कहाँ से लेंगे, ये सब कुछ इस video में आप लोगों को डिटेल्स में बताया। Video अच्छा लगे तो video को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर इस video को आप लोग फेसबुक पेज में देख रहे हो शेयर जरूर कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो करके रखिए। अगर यूट्यूब में देख रहे हो, चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिए। अगर आप लोगों को और भी कुछ पूछना है तो इंस्टाग्राम में जाके फॉलो कीजिए। तो आज का video यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं किसी अगले video में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।